Hello everyone, hope you are all fine, hope सब अच्छे से होंगे। सो, दो दिन से आपको वीडियो नहीं मिला होगा, मैं थोड़ा बिजी था, सो दैट्स वाई आपको वीडियो नहीं आया। जो हम टॉपिक हमने जो सेक्शन कवर कर रहे थे कंप्यूटर सेक्शन, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है JKSSB point of view से, या बाकी जो एग्ज़ाम्स होंगी, कोई C G L S S S C G L के लिए प्रिपेयर कर रहा है या बाकी एग्जाम्स के लिए, तो कंप्यूटर एक सेक्शन होता है जो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। इसका सिलेबस जो होता है आपको वो ऑलमोस्ट सेम ही रहता है। सो, इस सेक्शन को हम कवर करेंगे। इसके ऑलरेडी हमने uh, तीन पार्ट्स अपलोड कर दिए हैं, जिसमें इंट्रोडक्शन देखी थी हमने, GENERATIONS OF COMPUTER देखे हैं, वो सारी चीज़ें हमने कवर करी है। हिस्ट्री ऑफ कंप्यूटर्स, ये तीन पार्ट्स हमने अपलोड किए, आप प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हो। सो, आज हम कवर करेंगे इसमें CLASSIFICATION OF COMPUTER। जो आज का टॉपिक रहेगा हमारे पास वो है CLASSIFICATION OF COMPUTER। तो जहाँ से एग्जामिनर पूछता है, जो जो चीज़ें पूछता है वो चीज़ें मैं आपको साथ साथ बोलूँगा, कहाँ से क्वेश्चंस बनते हैं, किस तरह से क्वेश्चंस फ्रेम किए जाते हैं। सो, आज का जो टॉपिक रहेगा वो है CLASSIFICATION OF COMPUTER। सो हम डायरेक्ट टॉपिक पे आते हैं। हमारा जो CLASSIFICATION OF COMPUTERS है वो देखते हैं क्या क्या है। देखो, सो CLASSIFICATION OF COMPUTER की बात की जाए तो बेस्ड अपॉन द साइज़, हम साइज़ की बेसिस पे देखते हैं कि कितना बड़े हो सकते हैं, उनका साइज़ कितना हो सकता है, उस बेसिस पे कंप्यूटर को चार हिस्सों में डिवाइड किया गया है। अब कौन-कौन से हैं? पहला है micro computer, and second one is mainframe computer, third one mini computer, fourth one super computer. चार किस्म के computers, four types of computers हैं on the basis of size. Size के बेसिस पे सबसे पहले इन चारों के नाम याद रखना। कभी एग्जामिनर इस तरह से पूछ सकता है कि on the basis of size which of the following is not a may type of computer नहीं है, नीचे ऑप्शन देगा, या which of the following is a type of a computer on the basis of size, इस तरह से ऑप्शन देगा नीचे। तो ये सबसे पहले इंपॉर्टेंट बनता है कि on the basis of size आपको चारों के नाम याद होना चाहिए। फिर डिटेल में इनको वन बाय वन करके पढ़ेंगे जहाँ से क्वेश्चंस बनते हैं। सो नेक्स्ट, सबसे पहले हम माइक्रो कंप्यूटर की बात करते हैं, ठीक है ना। सो माइक्रो कंप्यूटर की बात करें तो माइक्रो, माइक्रो का मतलब क्या होता है? छोटे, बिल्कुल, जिनको हम हाथ में उठा सकते हैं, एक जगह से दूसरी जगह ले जा सकते हैं, और ये लीस्ट पावरफुल होते हैं, इतने ज़्यादा पावरफुल नहीं होते, याद रखना। दूसरा कैरेक्टर इनका ये होता है, yet most widely used and fastest growing type, सबसे तेज़ तरीन ग्रो होने वाली टाइप ऑफ कंप्यूटर ये है और मोस्ट वाइडली इसे लोग यूज़ करते हैं, दैट्स माइक्रो कंप्यूटर। इनको एक और नाम से जाना जाता है, इनका निकनेम है, वो चीज़ भी याद रखना, इन्हें हम पोर्टेबल कंप्यूटर्स बोलते हैं। पोर्टेबल क्यों बोलते हैं? इनको एक जगह से दूसरी जगह आराम से लिया जा सकता है, इसीलिए इनको हम पोर्टेबल कंप्यूटर्स बोलते हैं। एंड थर्ड फोर्थ फ्यूचर इनका ये है consist of three basic categories of physical equipments. इनमें तीन तरह के इक्विपमेंट्स होते हैं, एक सिस्टम यूनिट होता है, एक इनपुट आउटपुट यूनिट होता है and third one is memory unit होता है। ये तीन जो होते हैं, ये तीन इक्विपमेंट्स जो होते हैं इसके अंदर होते हैं एक सिस्टम यूनिट, एक input output unit and memory unit. ये हमारे पास है माइक्रो कंप्यूटर्स, ये इनके फ्यूचर्स थे। अब हम कुछ टाइप्स ऑफ माइक्रो कंप्यूटर्स देखते हैं। आपको पता होना चाहिए कि माइक्रो कंप्यूटर में कौन-कौन से आ जाते हैं हमारे पास। देखो माइक्रो कंप्यूटर में some types of the micro computer और देखो माइक्रो कंप्यूटर में आपकी कौन-कौन सी टाइप्स आती हैं वो देखते हैं हम। सबसे पहले डेस्कटॉप कंप्यूटर्स और पीसी जिनको कहा जाता है, जिनको पर्सनल कंप्यूटर कहते हैं, या डेस्कटॉप आपके घर में होगा, बिल्कुल जैसे पुरानी टीवीज़ आती थी वो उस तरह का वो कंप्यूटर बना होता है, सीपीयू उसके साथ होता है, इन्हें हम डेस्कटॉप्स बोलते हैं। ये आपके माइक्रो टाइप में ये आपकी एग्जांपल है। कुछ माइक्रो टाइप्स के अंदर ये वाले कंप्यूटर जो होते हैं इन्हें हम, जैसे हमारे पास डेस्कटॉप है जिनको हम पर्सनल कंप्यूटर्स बोलते हैं, it's a type of micro computer की ये एक टाइप है, एक एग्जाम्पल है। तो ये क्या होते हैं, ये स्मॉल, रिलेटिवली इनएक्सपेंसिव, इतने ज़्यादा महंगे नहीं होते हैं, इफेक्टिव होते हैं, काफ़ी ज़्यादा आप आराम से ख़रीद सकते हो। And based on the micro processor technology की बेस पे इंटीग्रेटेड सर्किट यानी आईसी सर्किट्स इसमें फिट होती हैं, जो मैंने आपको पीछे बोला था कि किस जनरेशन में आईसीज का इस्तेमाल किया गया था, वो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखोगे। सो इसमें आईसीज का यूज़ किया जाता है। उसके बाद ये पॉइंट याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जामिनर पूछ सकता है यहाँ से। फर्स्ट आईसी, पहली integrated circuit was discovered by, पहली आईसी यानी इंटीग्रेटेड सर्किट, इसको सबसे पहले डिस्कवर किया था Jack Kilby, Jack Kilby and Robert Noyce in 1958। ये चीज़ याद रख लेना कि first IC, first integrated circuit was discovered by, इसको किसने डिस्कवर किया था, Jack Kilby and Robert Noyce 1958। बहुत इंपॉर्टेंट है ये पॉइंट्स, याद रखना, डायरेक्ट डिस्कवरीज एग्जामिनर पूछता है वहाँ पे। उसके बाद दूसरी जो एग्जांपल आती है माइक्रो में वो है आपके लैपटॉप्स, यानी आपके लैपटॉप्स जो होते हैं वो भी माइक्रो टाइप ऑफ कंप्यूटर्स होते हैं। ये चीज़ भी याद रखना, कभी एग्जांपल्स पूछ सकता है कि इनमें से कौन सा आपके पास माइक्रो कंप्यूटर है, कौन सा नहीं है, चार ऑप्शंस डालेगा वहाँ पे, तो ये चीज़ें पता होनी चाहिए। लैपटॉप जो होता है इट्स माइक्रो कंप्यूटर, इसे अल्ट्रा बुक के नाम से भी जानते हैं। माइक्रो कंप्यूटर में लैपटॉप जो होता है इसको दूसरे नाम से जानते हैं, अल्ट्रा बुक भी बोलते हैं इसको। एक और नाम से जानते हैं जिस इसको बोलते हैं नोटबुक, यानी नोटबुक, अल्ट्रा बुक, ये सारी सेम चीज़ें यही है हमारे पास लैपटॉप।
उसके बाद पोर्टेबल, पोर्टेबल का मतलब आराम से एक जगह से दूसरी जगह ले जा सकते हो। लाइट वेट होता है ये, इंक्लूड रिचार्जेबल बैटरी, इसके अंदर बिल्कुल बैटरी लगी होती है, आराम से चार्ज करके आपको कोई सीपीयू वगैरह कुछ नहीं उठाना है, आपकी बैटरी इसमें <coughs> लगी होती है ऑलरेडी, तो इसको हम रिचार्ज कर सकते हैं, जैसे हम फ़ोन की बैटरी <coughs> होती है उसको रिचार्ज करते हैं। उसके बाद आपके पास एक और एग्जांपल माइक्रो कंप्यूटर में आती है, वो है hand held computers. Hand held computers क्या हुए? Smallest and design to fit in the palm, यानी आपकी हथेली में ही आ जाते हैं, इतने छोटे होते हैं, इन्हें पाम टॉप्स बोला जाता है। क्या बोलते हैं? Palm tops. Used pen for the input के लिए इसमें पेन्स का इस्तेमाल किया जाता है, लाइट पेन्स होते हैं इंस्टेड ऑफ कीबोर्ड। यहाँ पे कीबोर्ड नहीं होता है, पेन होते हैं आपके पास, लाइट पेन, उनका यूज़ किया जाता है। हैंड हेल्ड कंप्यूटर्स बिल्कुल आपके हाथ में आ जाते हैं, पाम टॉप, ये it's also type of micro computer. उसके बाद आती है टैबलेट्स। यानी आपने देखे होंगे बहुत सारे टैबलेट्स होते हैं कंप्यूटर्स, वो क्या होते हैं? वो भी एक माइक्रो कंप्यूटर की एक टाइप हमारे पास। ये हमारे पास they have a key feature of notebook. Notebook computer का बिल्कुल की फीचर होता है, except input from the pen. इसमें भी कोई कीबोर्ड कीबोर्ड का यूज़ नहीं किया जाता है, आपके पास लाइट पेन होगा, उससे आप इनपुट डेटा को उसमें एंटर कर सकते हो, दे सकते हो, ठीक है ना। ये थे tablets computer, it's also type of micro computer. And next one is आपका है पर्सनल डिजिटल असिस्टेंट। सबसे पहले फुल फॉर्म याद रखना, P D A, personal digital assistant, also known as hand held PCs और पर्सनल डेटा असिस्टेंट्स। दूसरे नाम से इसको जानते हैं हैंड हेल्ड पीसी बोलते हैं इसे, या फिर पर्सनल डेटा असिस्टेंट के नाम से भी जाना जाता है। It's also a type of micro computer की ये एक टाइप हमारे पास, एक एग्जाम्पल है हमारे पास, ये चीज़ याद रखना। तो it is used, it is a mobile device that function as a personal information manager. ये एक मोबाइल डिवाइस की तरह काम करती है, बिल्कुल ये होती है पर्सनल डिजिटल असिस्टेंट। ये सारे थे माइक्रो कंप्यूटर, इसमें आपके लैपटॉप्स, इसमें आपके डेस्कटॉप्स, इसमें आपके पाम टॉप्स, ये सारे इंक्लूड किए जाते हैं माइक्रो कंप्यूटर में साइज़ के हिसाब से, तभी मैं बोल रहा हूँ ना साइज़। उसके बाद हमारे पास नेक्स्ट टाइप जो आती है सेकेंड वन, वो आती है हमारे पास, जो मैंने ऊपर आपको थोड़ा फ्लो चार्ट बताया था इसका, वो है मिनी कंप्यूटर्स। देखो मिनी कंप्यूटर्स क्या होते हैं हमारे पास, माइक्रो तो हो गया complete. Mini computers small in size, size में बिल्कुल छोटे होते हैं और फोस्टर बहुत ज़्यादा तेज़ काम करते हैं। Cost lower than the main frame. जो मेन फ्रेम हम थर्ड वन जो पढ़ेंगे कंप्यूटर की टाइप होगी हमारे पास on the basis of size, उस मेन फ्रेम से क्या होता है कि इनकी कीमत बिल्कुल कम होती है मिनी कंप्यूटर्स की। इसको सबसे पहले मिनी कंप्यूटर्स को डिज़ाइन किया गया था कि ये कुछ स्पेसिफिक फंक्शंस परफॉर्म करेंगे, जैसे कंप्यूटर एडेड डिज़ाइन। सबसे पहले इसका फुल फॉर्म याद रखना कैड। कैड का मतलब होता है कंप्यूटर एडेड डिज़ाइन कैलकुलेशन। ये कैड एक सॉफ्टवेयर होता है जो इंजीनियरिंग पर्पस में यूज़ किया जाता है, जैसे कोई बिल्डिंग के डिज़ाइन दिए जाते हैं, बिल्डिंग्स जो कि लेआउट बनाए जाते हैं, डिज़ाइनिंग में इसको इस्तेमाल किया जाता है, इंजीनियरिंग डिज़ाइनिंग में इसको इस्तेमाल किया जाता है। कैड को, कैड एक हमारे पास सॉफ्टवेयर है, तो वो उस पर्पज़ के लिए ये कंप्यूटर बनाए गए मिनी कंप्यूटर। कभी पूछ सकता है एग्जामिनर इंजीनियरिंग पर्पज़ में कैड में कौन से कंप्यूटर्स की एग्जांपल आती है, वो वो मिनी कंप्यूटर्स में आते हैं। But now used as a central computer के तौर पर अब इसे इस्तेमाल किया जाता है, जिसे हम सर्वर बोलते हैं। तो ये चीज़ भी याद रखना कि सेंट्रल कंप्यूटर के तौर पर किसको इस्तेमाल किया जाता है, इन्हीं मिनी कंप्यूटर्स को। That means they act as a server का काम करते हैं। कुछ एग्जाम्पल्स हैं इसकी मिनी कंप्यूटर्स की, जैसे हमारे पास I B M seventeen, D E C, P D P eleven, ये कुछ कंप्यूटर्स की टाइप्स है जो मिनी कंप्यूटर में आते हैं। H P nine hundred, nine thousand, तो these are mini computers, ज़्यादातर इंजीनियरिंग पर्पज़ में इस्तेमाल किए जाते हैं। इतनी चीज़ याद रखना। उसके बाद नेक्स्ट थर्ड वन हमारे पास है जो है मेन फ्रेम, जो अभी मैंने बोला था आपको मेन फ्रेम की बात करेंगे। देखो मेन फ्रेम कंप्यूटर क्या होते हैं, ये लार्ज इंटरनल मेमोरी स्टोरेज, इनके अंदर लार्ज बहुत ज़्यादा मेमोरी स्टोरेज कैपेसिटी होती है मेन फ्रेम के अंदर, और ये comprehensive range of software system इस्तेमाल होते हैं। और मेन फ्रेम कंप्यूटर का सबसे मेन मकसद होता है ये बिजनेसेस पर्पज़ के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। ये याद रख लेना कि बिजनेसेस में जो इस्तेमाल होते हैं कंप्यूटर की टाइप्स होती हैं द बेसिस ऑफ साइज, वो मेन फ्रेम है। और माइक जो हमने अभी इससे पहले जो हमने कवर किया है, जो जिसको हमने मिनी कंप्यूटर बोला था, वो यूज़ किए जाते थे ज़्यादातर इंजीनियरिंग पर्पज़ में, यानी कैड कंप्यूटर एडेड डिज़ाइनिंग में इस तरह से। तो बिजनेस में कौन से यूज़ किए जाते हैं, मेन फ्रेम कंप्यूटर्स। इनको हम कंसिडर करते हैं heart of the network of computer terminal, यानी कंप्यूटर्स का नेटवर्क जो होता है उसका दिल माना जाता है, इसे हार्ट माना जाता है किसको, मेन फ्रेम कंप्यूटर्स को, या फिर इसे टर्मिनल्स कहा जाता है। और allow a large number of peoples to work at the same time, बहुत सारे लोग एक वक्त में बहुत सारे इस पे काम कर सकते हैं। तो कभी एग्जामिनर ने ये चीज़ पूछी गई थी कि मेन फ्रेम कंप्यूटर्स को कौन से कंप्यूटर्स हैं जिनको हम बिजनेसेस में यूज़ करते हैं, वो ज़्यादातर होते हैं मेन फ्रेम कंप्यूटर्स। और उसके बाद इसकी कुछ एग्जाम्पल्स हैं वो याद रखना, I B M three seventy है, I B M five by three ninety है, UNIVAC one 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 zero etcetera, ये टाइप्स ऑफ मेन फ्रेम है। और उसके बाद आता है most important type of computer on the basis of size, that is super computers, और दूसरे नाम से जानते हैं नंबर क्रंचर्स। कभी एग्जामिनर पूछ सकता है which of the following is known as number crunchers, नीचे एग्जांपल आपको ऑप्शन देगा micro computer, main frame computer, super computers और mini computers. So super computer का दूसरा नाम है नंबर क्रंचर्स। ये चीज़ें याद रखना, यही एग्जामिनर पूछता है।
फास्टेस्ट सबसे तेज़ तरीन, जो सबसे तेज़ तरीन कंप्यूटर्स हैं वो है सुपर कंप्यूटर्स, और सबसे एक्सपेंसिव, सबसे कीमती जो हैं वो भी है सुपर कंप्यूटर्स। ये पॉइंट भी बहुत इंपॉर्टेंट है, सबसे महंगे और सबसे तेज़ तरीन कंप्यूटर कौन से हैं? सुपर कंप्यूटर्स। उसके बाद high processing speed compare to the computers, बाकी कंप्यूटर्स के मुकाबले में देखा जाए उनके कंपैरिजन में इसकी स्पीड बहुत ज़्यादा होती है। और speed of the super computer की स्पीड को हम मेजर करते हैं फ्लॉप्स में। किस में? ये चीज़ याद रख लेना कि सुपर कंप्यूटर की जो स्पीड होती है उसको हम फ्लॉप्स में मेजर करते हैं। फ्लॉप का फुल फॉर्म क्या है? Floating point operation per second. ये जहाँ पे भी आते हैं ना, जहाँ पे ये आते हैं हमारे पास एब्रीवेशंस, ये चीज़ें याद रखना। यहाँ से एग्जामिनर बहुत बार क्वेश्चन पूछता है, आप किसी भी एग्जाम में देखोगे दो तीन इस पे क्वेश्चंस आते हैं, फुल फॉर्म पूछे जाते हैं। F L O P S flops, जिसमें हम स्पीड ऑफ कंप्यूटर मेजर करते हैं सुपर कंप्यूटर की, उसका फुल फॉर्म क्या है? Floating points operation per second, ठीक है ना। यूज्ड फॉर वेदर फोरकास्टिंग, इसको ज़्यादातर हम weather forecasting, nuclear research, military agencies, scientific research labs, तो उनके लिए देखो जो सुपर कंप्यूटर होते हैं ना, जैसे हम आजकल बोलेंगे मौसम कैसा रहेगा, आपका वेदर कैसा रहेगा, उस वेदर को फोरकास्ट करने में सुपर कंप्यूटर का इस्तेमाल, मिलिट्री पर मिलिट्री पर्पज़ में, मिसाइल लॉन्चिंग में, उन चीज़ों में भी सुपर कंप्यूटर का इस्तेमाल किया जाता है। न्यूक्लियर डिफरेंट रिसर्च की जाती है, वहाँ पर भी सुपर कंप्यूटर का यूज़ किया जाता है। साइंटिफिक रिसर्च होती है, वहाँ भी सुपर कंप्यूटर का यूज़ किया जाता है। ये एरियाज है जहाँ पे सुपर कंप्यूटर्स यूज किए जाते हैं। उसके बाद मोस्ट पावरफुल, सबसे पावरफुल और larger in size and memory में काफ़ी ज़्यादा होते हैं, ये चीज़ याद रखना, इसके बारे में यहाँ से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। उसके बाद कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैं यहाँ पे डिस्कस करता हूँ। अभी कल ही हाल ही में जो संडे को एग्ज़ाम था इसका सेवनटीन्थ को, सेवनटीन मार्च को फाइनेंस इंस्पेक्टर का, वहाँ पे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा गया था। यही क्वेश्चन वहाँ पे एग्जैक्ट पूछा गया था कि कौन सा दुनिया का पहला सुपर कंप्यूटर है, डायरेक्ट पूछा गया था ये क्वेश्चन। तो ये चीज़ वो है आपके पास, दुनिया का सबसे पहला सुपर कंप्यूटर है क्रे वन। आप पेपर जाके देख सकते हो, वहाँ पे ये क्वेश्चन था। Cray first was the world first super computer, दुनिया का पहला सुपर कंप्यूटर जिसे इंट्रोड्यूस किया गया था सीमोर क्रे ने 1976 में। ये क्वेश्चन आपको वहाँ पे मिलेगा। सो जो इंस्पेक्टर फाइनेंस का एग्जाम था, लेवल सिक्स पोस्ट थी, वहाँ पे ये क्वेश्चन पूछा गया था कि वर्ल्ड का पहला सुपर कंप्यूटर कौन सा है, वो है क्रे फर्स्ट। इसी के साथ कुछ और पॉइंट्स ऐड किए मैंने, वो है कि दूसरा क्वेश्चन है यहाँ पे परम, परम की बात करें तो first super computer developed in India. अब इंडिया का कौन सा सबसे पहला सुपर कंप्यूटर था, 1990 में डेवलप हुआ, वो था परम, ये चीज़ भी याद रख लेना। और टैने की बात करेंगे, Tianhe two world fastest super computer, ये दुनिया का फास्टेस्ट सुपर कंप्यूटर है, लॉन्च बाय चाइना ने लॉन्च किया था।
और इसे रेलिंग लिनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम पे बेस्ड था टेन एट टू। तो ये चीज़ें याद रखना, यहाँ से एग्जामिनर बना लेता है क्वेश्चन, तो ये पूछ सकता है। ये था पहला परम इंडिया का था। तो ये हमारे पास थे types of the computer on the basis of size discuss किए हमने, ठीक है ना। सो, उसके बाद हम देखते हैं on the basis of work. अब काम की बेसिस पे वर्क कौन किस तरह से काम करता है, तो सबसे पहले बात करें on the basis of work, तीन तरह के कंप्यूटर्स होते हैं, analogue computer, digital computer and hybrid computers. वो हमने on the basis of size discuss किए थे पहले, ये on the basis of work है, analogue computer, digital computer and hybrid computer. One by one करके हम इसको डिस्कस करेंगे। सो, सबसे पहले हम जाते हैं एनालॉग कंप्यूटर्स पे। देखो एनालॉग कंप्यूटर्स क्या होते हैं, these are job oriented computers होते हैं। They carry arithmetic and logic operations. Analogue computer में अर्थमेटिक एंड लॉजिक ऑपरेशंस का मतलब हो गया एडिशन, प्लस, मल्टीप्लिकेशन, डिवीजन, ये सारी चीज़ें की जाती हैं। Greater than, equal to, less than, ये सारी चीज़ें जो होती हैं एनालॉग कंप्यूटर्स परफॉर्म करते हैं। Perform the several mathematical operations, एक साथ बहुत सारे मैथमेटिकल ऑपरेशंस जो होते हैं वो एनालॉग कंप्यूटर करते हैं। उसके बाद दूसरे हमारे पास आते हैं डिजिटल। इनका काम क्या होता है डिजिटल का? Digital computers work by calculating the binary digits. ये बाइनरी डिजिट्स कौन से हुए? 0 एंड 1। तो उनसे कैलकुलेशंस करके ये कंप्यूटर्स जो होते हैं वर्क करते हैं। Performs the mathematical operations, calculation, but also combine bytes to produce a desired graphics, sounds. इसमें आपको साउंड्स मिलेंगे, ग्राफिक्स प्रोड्यूस्ड होंगे, यानी बाइट्स की कम्बिनेशन, बाइट्स यूनिट्स होते हैं कंप्यूटर के अंदर, जैसे डेस्कटॉप के अंदर ये डिजिटल होते हैं। एनालॉग्स वो होते थे जो पुराने पहले यूज़ किए जाते हैं, आजकल डिजिटल कंप्यूटर्स हैं। अब थर्ड वन जो होती है वो आपके पास हाइब्रिड कंप्यूटर्स आते हैं। हाइब्रिड कुछ नहीं होता है, इट्स ए कॉम्बिनेशन ऑफ उन दो का, एनालॉग और डिजिटल दोनों को मिलाओगे तो आपको हाइब्रिड कंप्यूटर मिलेंगे। एनालॉग और डिजिटल कंप्यूटर्स का कॉम्बिनेशन आपको हाइब्रिड कंप्यूटर देता है। मशीन्स जो आजकल हॉस्पिटल्स में यूज़ की जाती हैं, जैसे ईसीजी, कभी नहीं डॉक्टर आपको आपके प्रिस्क्रिप्शन पे लिखता है कि या you should go and आप जाओ और अपना ईसीजी करवाओ, तो ईसीजी का फुल फॉर्म होता है इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ। तो वो आपका एक हाइब्रिड कंप्यूटर्स के बेस पे आ जाता है। डायलिसिस करते हैं जिसमें किडनी की, अ, जो, अ, क्लीनिंग वगैरह की जाती है वो हॉस्पिटल्स में यूज़, ये भी हाइब्रिड कंप्यूटर पे बेस्ड होती है। तो ये आपके पास हाइब्रिड कंप्यूटर्स हैं, इसमें दोनों चीज़ें होती हैं, डिजिटल भी काम करते हैं और एनालॉग का भी यूज़ किया जाता है। उसके बे-, उसके बाद based on the purpose, purpose के बेसिस पे देखते हैं कौन क्या काम करता है, पर्पस इसका क्या है, जनरल पर्पस के लिए या फिर स्पेशल पर्पस के लिए। देखो जनरल पर्पस के लिए होंगे कौन से कंप्यूटर्स होते हैं जो जनरल काम करेंगे, जैसे हमारे पास आते हैं these computers which are use to, uh, solve the variety of problems, जैसे उनमें चेंजिंग द प्रोग्राम्स को चेंज करना, इंस्ट्रक्शंस, एग्जांपल जैसे कुछ स्मॉल डेटाबेस के लिए, कैलकुलेशंस के लिए, अकाउंटिंग के लिए, जो जनरल पर्पस के लिए जो कंप्यूटर यूज़ किए जाते हैं वो हो गए जनरल पर्पस, सिंपल सी बात।
स्पेशल पर्पज़ के लिए जो यूज़ किए जाएंगे वो हो गए special purpose. Those computers which are used to solve a single and dedicated type of problem, जैसे ऑटोमेटिक एयरक्राफ्ट लेनिंग में जो इस्तेमाल किए जाते हैं, मल्टीमीडिया कंप्यूटर्स होते हैं, एक स्पेसिफिक पर्पज़ के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं, वो स्पेशल पर्पज़ कंप्यूटर होते हैं। बस यही है जनरल और स्पेशल में डिफरेंस। इसके बाद एक टर्म याद रखना, क्वांटम कंप्यूटर की बात करें तो इसको सबसे पहले इंट्रोड्यूस किया था रिचर्ड फेमन ने। ये इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो साथ साथ में होते हैं, मैंने स्टार करके रखे होते हैं, इनको अच्छे से पढ़ना कि क्वांटम कंप्यूटर्स को सबसे पहले इंट्रोड्यूस किया था रिचर्ड फेमन ने। तो ये थी टाइप्स ऑफ कंप्यूटर्स। अब कुछ एप्लीकेशंस देख लेते हैं और ये टॉपिक हम आज यहीं पे कंप्लीट करते हैं, फिर नेक्स्ट टॉपिक होगा आपका एप्लीकेशंस। जनरल में ये तो हर एक को पता होगा कहाँ कहाँ पे आप कंप्यूटर का इस्तेमाल करते हो। देखो सिंपल सी बात है, मैं पहले बोलूँगा इसको थोड़ा जल्दी जल्दी में। देखो एप्लीकेशंस क्या होती हैं कंप्यूटर की, साइंटिफिक रिसर्च, डिफरेंट रिसर्च करते हो आप साइंटिफिक बेसिस पे, वहाँ पे कंप्यूटर का इस्तेमाल किया जाता है डिफरेंट जॉब्स परफॉर्म करने के लिए। इसी तरह से दूसरी बात करें, उसके बाद हमारे पास आता है एप्लीकेशन इसका बिजनेस पर्पज़ में आप कंप्यूटर को इस्तेमाल करते हो। एजुकेशन में आजकल इस्तेमाल किए जाते हैं कंप्यूटर्स का, बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं वहाँ पर। और उसके बाद इसी तरह से हम देखेंगे इंटरटेनमेंट यानी वीडियोज़ को वॉच करना, व्लॉग्स बनाना, वॉचिंग मूवीज़, लिसनिंग सॉन्ग्स, यहाँ पे आप कंप्यूटर का इस्तेमाल करते हो। इसी तरह से बैंक्स जो होते हैं वो तो पूरा कंप्यूटर पे ही चलते हैं, तो वहाँ पे कंप्यूटर का इस्तेमाल किया जाता है बैंकिंग सिस्टम्स में, तो वहाँ पे रिकॉर्ड्स वगैरह कस्टमर के सारा कुछ मेंटेन किया जाता है। इसी तरह से आप बात करोगे कम्युनिकेशन, सारा सिस्टम जो है वो आज कंप्यूटर पे ही चलता है, वहाँ पे इस्तेमाल किए जाते हैं, तो काफ़ी बेनिफिट्स आपको वहाँ से मिलते हैं। इसी तरह से इंजीनियरिंग पर्पज़ में मैंने अभी आपको बोला था दो सॉफ्टवेयर यूज़ किए जाते हैं, उनके फुल फॉर्म याद रखना है। कैड, कैड का मतलब है कंप्यूटर एडेड डिज़ाइन, एक इसका फुल फॉर्म याद रखना, और सी ए एम कैम, इसका भी कंप्यूटर एडेड मैन्युफैक्चरिंग, ये डायरेक्ट पूछता है एग्जामिनर, कैड कैम इनके फुल फॉर्म। ये वो सिस्टम्स होते हैं जो आपको कहाँ पे इस्तेमाल होते हैं इंजीनियरिंग पर्पज़ में। सो इसी तरह से हम बात करेंगे आगे मेडिसिन रिलेटेड, वहाँ पे भी आपको कंप्यूटर का ज़्यादा इस्तेमाल होगा मेडिकल फील्ड के अंदर। एंड उसके बाद हम देखेंगे बुक पब्लिशिंग में भी कंप्यूटर का काफ़ी अहम रोल अदा होता है वहाँ पे भी। सो वहाँ पे भी तो डिफरेंट टास्क जो होते हैं कंप्यूटर परफॉर्म करते हैं। गेमिंग सिस्टम में आप देखोगे जो गेम्स आती हैं डिफरेंट्स, अब जैसे कोई पबजी खेलता है, बाकी गेम्स खेलता है, वहाँ पे भी कंप्यूटर का एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले होता है, using computer most of the times to play games. इसी तरह से आप देखोगे रिक्रिएशन पर्पसेस के लिए, मतलब हमारे पास हमारी entertainment and pleasure time to have a also effect on the computerization पे इसका काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल है। मिलिट्री पर्पसेस में भी कंप्यूटर का क्या होता है कि काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले होता है, जैसे वेदर फोरकास्टिंग में, न्यूक्लियर रिसर्च में, मिसाइल लॉन्चिंग में। तो ये चीज़ें थी, ये कंप्यूटर के क्या क्या हैं, ये थे कंप्यूटर की एप्लीकेशंस। सो हमारा टॉपिक यहाँ पे कंप्लीट होता है, CLASSIFICATION OF COMPUTERS AND APPLICATIONS। उसके बाद जो हम नेक्स्ट टॉपिक पे जाएंगे वो टॉपिक हमारा कौन सा रहेगा, वो टॉपिक हमारा रहेगा उसमें हम डिस्कस करेंगे कंप्यूटर का आर्किटेक्चर, उसकी डिज़ाइनिंग, उस कंप्यूटर के कंपोनेंट्स क्या होते हैं, वो नेक्स्ट टॉपिक में जाएंगे जहाँ पे input output, CPU, memory unit, वो चीज़ें कवर करेंगे। सो हमारा ये फोर्थ पार्ट था, ये अपलोड हो जाएगा, उसके बाद फिफ्थ पार्ट, इसी तरह से कंप्यूटर सेक्शन हम कंप्लीट कर देंगे और इसके नोट्स आपको लास्ट में प्रोवाइड किए जाएंगे। आप तो अच्छे से चीज़ें कवर करना ताकि कोई भी क्वेश्चंस कंप्यूटर सेक्शन ऑफ एक इंपॉर्टेंट सेक्शन है और ये आपका बहुत ज़्यादा अच्छा हो जाएगा, आप अच्छे से इस चीज़ को कवर करोगे। सो, जो भी इस चैनल पे नया है उस चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि कोई भी नया वीडियो अपलोड होता है उसकी नोटिफिकेशन आपको मिलेगी। और Telegram channel को ज्वाइन करने के लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से आप ज्वाइन कर सकते हो। सो, मिलते हैं कल। ओके, अल्लाह हाफिज़, थैंक यू।